Hello friends, welcome to my YouTube channel IAS Yatra. Friends, आज का टॉपिक है सतकोसिया बाघ अभ्यारण्य। Very important topic for all competitive exams. काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है ये, जानते हैं कि ये चर्चा में क्यों है। चलते हैं फ्रेंड्स अपने वीडियो की ओर। तो हाल ही में राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण अर्थात नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी ने ओडिशा को सतकोसिया बाघ अभयारण्य पर पर्यटन के प्रतिकूल प्रभाव पर एक स्थिति रिपोर्ट प्रस्तुत करने के लिए कहा है। तो नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के विषय में जान लेते हैं। पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के तहत यह एक वैधानिक निकाय है। इसका गठन टाइगर टास्क फोर्स की सिफारिशों वर्ष 2005 के बाद किया गया था। वर्ष 2006 में वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 के प्रावधानों में संशोधन कर बाघ संरक्षण प्राधिकरण की स्थापना की गई। प्राधिकरण की पहली बैठक नवंबर 2006 में संपन्न हुई। प्रमुख बिंदु जान लेते हैं इसके विषय में। भुवनेश्वर स्थित सतकोसिया बाघ अभयारण्य में मध्य ओडिशा के दो निकटवर्ती अभयारण्य अर्थात सतकोसिया गॉर्ज अभयारण्य और बैसीपल्ली अभयारण्य शामिल है। वर्ष 2007 में दोनों अभयारण्यों के कुल नौ सौ तिरसठ पॉइंट सत्तासी वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र को कवर करते हुए इस क्षेत्र को बाघ अभयारण्य के रूप में अधिसूचित किया गया था। छोटा नागपुर पठार और दक्कन के पठार के बीच फैले एक संक्रमणकालीन क्षेत्र में स्थित यह बाघ अभयारण्य दोनों जैविक क्षेत्रों के स्थानिक जीवन को प्रदर्शित करता है। वनस्पति और प्राणी समूह कौन से पाए जाते हैं वो जान लेते हैं। तो इस क्षेत्र में नम पर्णपाती वन, शुष्क पर्णपाती वन, नम प्रायद्वीपीय साल वन पाए जाते हैं और यहाँ बाघ, तेंदुआ, हाथी, गौर, चौसिंघा, स्लॉथ बियर, जंगली कुत्ता, स्थानिक और प्रवासी पक्षी की विभिन्न प्रजातियां तथा विभिन्न प्रकार के सरीसृप आदि पाए जाते हैं। मगरमच्छ संरक्षण के विषय में जान लेते हैं। तो मार्च 1974 में संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम और फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के तकनीकी सहयोग से ओडिशा सरकार के वन विभाग ने मगरमच्छों के लिए एक प्रजनन कार्यक्रम शुरू किया था। मार्च 1975 में घड़ियाल अनुसंधान और संरक्षण इकाई अर्थात Gharial research and conservation unit की शुरुआत की गई थी, जिसने भारत में मगरमच्छ संरक्षण में अग्रणी कार्य किया है। Gharial research and conservation unit द्वारा की जाने वाली गतिविधियों में संरक्षण के उद्देश्य से मगरमच्छों का प्रजनन तथा पाले गए मगरमच्छों को जंगलों में छोड़ना तथा उनका पुनर्वास शामिल है। सतकोसिया गॉर्ज अभयारण्य के विषय में बात कर लेते हैं। तो इसका नाम अंगुल से 60 किलोमीटर दक्षिण में स्थित टीकरपारा के निकट महानदी के संकरे विस्तार, जिसकी लंबाई सतकोश या 7 मील है, के आधार पर किया गया है। इस क्षेत्र को वर्ष 1976 में एक अभयारण्य घोषित किया गया था और यह ओडिशा के 4 जिलों अर्थात अंगुल, बुध, कटक और नयागढ़ में विस्तारित है।
भारत के भू आकृति विज्ञान में सतकोसिया गॉर्ज की विशेषता अनूठी है, क्योंकि यहाँ महानदी पूर्वी घाट के ठीक दाईं ओर निकलती है और एक शानदार घाट का निर्माण करती है। प्राणी समूह जो यहाँ पाए जाते हैं यह घड़ियाल, मगरमच्छ एवं दुर्लभ ताजे पानी के कछुए जैसे चित्रा इंडिका और भारतीय सॉफ्टशेल कछुए के लिए जाना जाता है। बैसीपल्ली अभयारण्य के विषय में जान लेते हैं। तो इस अभयारण्य का नाम इसके दायरे में मौजूद 22 बस्तियों के आधार पर रखा गया है। मई 1981 में इसे अभयारण्य का दर्जा दिया गया था और यह उस स्थान पर स्थित है जहां महानदी नयागढ़ जिले के पूर्वी घाट पहाड़ों में एक गॉर्ज से होकर गुजरती है। पूरा क्षेत्र दक्कन प्रायद्वीपीय जैव भौगोलिक क्षेत्र, पूर्वी पठार प्रांत और पूर्वी घाट सब डिवीजन का एक हिस्सा है। वनस्पति तथा प्राणी समूह जहां साल वनों का प्रभुत्व है तथा बाघ, तेंदुआ, हाथी, चौसिंघा और जल पक्षी एवं सरीसृप आदि प्रमुखता से पाए जाते हैं। तो ओडिशा में प्रमुख संरक्षित क्षेत्र कौन से हैं वो जान लेते हैं। तो राष्ट्रीय उद्यान जिसमें भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान और सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान है। वन्यजीव अभयारण्य कौन से हैं? तो सात हैं इसमें, बदरमा वन्यजीव अभयारण्य, चिलिका नलबन वन्यजीव अभयारण्य, हथगढ़ वन्यजीव अभयारण्य, कोटगढ़ वन्यजीव अभयारण्य, नंद कानन वन्यजीव अभयारण्य, लखाड़ी घाटी वन्यजीव अभयारण्य और गहिरमाथा समुद्री वन्यजीव अभयारण्य। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो और इससे ज़रूर कुछ आपको जानने, समझने और सीखने को मिला हो। और यदि आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह की वीडियो नोटिफिकेशन जल्द से जल्द पाने के लिए ऑल की नोटिफिकेशन के साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में इतना ही। यदि आपके कुछ प्रश्न हैं तो उसको आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर जल्द से जल्द करने की कोशिश करूंगा। तब तक के लिए friends good bye, thank you.